हेलो, welcome and नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल only success में। और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं UPPSC का जो calender 2023 वाला है ये kab tak ayega और इसमें कौन-कौन सी भर्तियों की जो परीक्षा तिथि होगी, यानी कि B O, R O, A R O, G I C की एल टी हो या प्रवक्ता हो, इसमें कौन-कौन सी परीक्षाएं रहेंगी, इसमें कौन सी नहीं रहेंगी, ये सारी बात करेंगे। दूसरा, दिसंबर 2022 ख़त्म होते होते आपको कौन, किस भर्ती का विज्ञापन देखने को मिलेगा या नहीं मिलेगा, या कौन-कौन सी भर्ती आने वाली है, ये सारी बातें हम लोग डिटेल में करेंगे। तो इस वीडियो को एंड तक आप लोग ज़रूर देखिए और अगर चैनल अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर लीजिए। और इसके बाद में अगर आपको कोई डाउट रह जाता है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में भी पूछिए। मैं कोशिश करूँगा कि जो जानकारी यहाँ रह जाती है, छूट जाती है या इसके अलावा आपको कोई डाउट रहता है तो मैं सभी का जवाब देने की पूरी कोशिश करता हूँ, अगर मेरे पास जानकारी है तो। तो अच्छा, दूसरा ये है कि टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप लोग प्लीज़ टेलीग्राम से भी जुड़ जाइए, क्योंकि जो करंट अफेयर्स का एक नया, अ, सेगमेंट शुरू किया है, वीकली करंट अफेयर्स वाला, जो लोग नए हैं उनको मैं बता दूं क्यों ये, अ, लगभग अभी, अ, कुछ एक हफ्ते पहले ही ये सेगमेंट शुरू किया। उसमें क्या है कि जो वीक में जितने भी समाचार पत्र रहते हैं, इंटरनेट में रहता है, मैगजीन्स में, 7 दिन की जितनी भी न्यूज़ रहती है उसको क्वेश्चन फॉर्मेट में बना के वन लाइनर में उसको एक पीडीएफ में बना के आप लोगों को, आ, देने की मैंने कोशिश की है। अगर आप लोग को लगे यूज़फुल है तो आप लोग कमेंट में उसमें ही बताइए। और आप वो मैंने ध्यान में रख के बनाया ऐसा है कि लगभग शुरू से आखिरी तक आपका चाहे जो परीक्षा हो, एस सी, एस एस सी हो, रेलवे हो, वनडे हो या पी एस सी हो, एल टी की परीक्षा हो, तो वो लगभग छः महीने का कवर आप मैं कोशिश करूँगा अगस्त से कवर करूँगा। अभी अगस्त तक का नहीं बनाया उसमें मैंने, लेकिन यह है कि अभी दिसंबर 14 तक का मैंने डाला हुआ है, तो ऐसे ऐसे करेंगे, आगे का भी कवर करते चलेंगे और पीछे तक एक एक हफ्ते करके अगस्त तक ले जाके लगभग छः महीने के बाद आपके पास एक कंपाइलेशन हो जाएगा धीरे धीरे करके। तो उसको भी आप लोग ज़रूर देखिए और उसको ज़रूर करिए, बहुत इंपॉर्टेंट है वो करंट अफेयर्स के लिहाज से। अब दूसरा बात कर लेते हैं कि, अ, ये, अ, जो UPPSC का calender है तो वो आपका जनवरी में आ जाएगा, ठीक है, ये मैं पहले ही बता चुका हूँ। जनवरी kab tak ayega, मतलब ये 10 जनवरी से लेके 25 जनवरी तक कभी भी आ जाएगा आपका calender। और ये calender महत्वपूर्ण क्यों है? महत्वपूर्ण इस लिहाज से है ये कि इसमें जितनी भी आयोग द्वारा जितनी भी परीक्षाएं एक साल में होने वाली होती हैं उसमें सबकी तिथि निर्धारित पहले से कर दी जाती है और वो निर्धारित करके सभी के पास पूरे साल भर के टाइम टेबल रहता है। वो जैसे UPSC, UPSC करता है या एसएससी करता है उस तरह से, तो ये सारी परीक्षाएं जो हैं उसमें रहेंगी। और जितनी भी ये परीक्षाएं आप यहाँ देख रहे हैं ये सारी वो परीक्षाएं हैं जो आयोग के द्वारा करवाई जाती हैं। तो उसमें जो calender आएगा उसमें अब होने क्या वाला है कि जो बीईओ की जो परीक्षा है या आर ओ ए आर ओ की है, GIC की है, एल टी की है, तो ये calender आपका जब भी आएगा तो उसमें बीओ की परीक्षा, आरओ एआरओ की परीक्षा रहेगी, प्रवक्ता जीआईसी वाली आपको देखने को मिलेगी। एलटी की परीक्षा तिथि को लेके इसमें संशय रहेगा हमेशा। हाँ, लेकिन ये है कि ऐसा मैं ये नहीं बोल रहा हूँ अगले साल इसकी परीक्षा होगी नहीं, इसमें तिथि हो सकता है निर्धारित ना करें, और ये भी पूरी संभावना है कि बहुत से इसमें रिजर्व डेट्स रहती हैं, आरक्षित तिथि रहती हैं, जैसे कोई भी डेट नहीं आ पाई है या कोई नहीं, मतलब किसी भी कारणवश अगर किसी परीक्षा को उसमें सम्मिलित करना है उस कैलेंडर में, तो आरक्षित तिथि में इसको शामिल किया जा सकता है, जो कि मुझे लगता है ऐसा ही होगा। लेकिन पूर्व निर्धारित होने वाली अभी संभावना नहीं दिख रही है। उसमें कारण सबसे बड़ा सिर्फ यही है कि अभी तक रिजर्व ऑर्डर आया नहीं है, और रिजर्व ऑर्डर kab tak ayega ये आयोग को भी नहीं पता, ये किसी को नहीं मालूम मेरे ख्याल से। तो ये जो आपका एलटी वाला है ये थोड़ा सा संशय में मुझे डेट वाइज लग रहा है, लेकिन परीक्षा इसकी वो भी होगी। अच्छा, लेकिन अब दूसरा ये भी देख लो कि जैसा बीओ का हो गया, आरओ हो गया, एआरओ है, जीआईसी का है, ये लगभग मुझे लग रहा है तीन चार महीने पहले से चीज़ें चल रही हैं कि ये परीक्षा आने वाली है, कभी इस महीने आ जाएगी, पंद्रह दिन में आ जाएगी। तो कभी-कभी व्यक्तिगत स्वार्थ के कारण भी जैसे कोचिंग सेंटर्स या कुछ भी, वो लोग भी इस तरह एंजाइटी क्रिएट कर देते हैं बच्चों में, तो एक कारण वो भी है। और कभी-कभी होता है कि जो समाचार पत्रों की खबरें होती हैं, मैं पहले से ही कहता हूँ समाचार पत्रों की जो खबरें होती हैं मुझे उस पर हमेशा डाउट रहता है, लेकिन ठीक है वो भी एक माध्यम है जानकारी का, तो वो उसकी वजह से भी एक हाइप क्रिएट हो जाता है मार्केट में। लेकिन आर ओ ए आर ओ के लिए तो मैंने पहले ही बोला हुआ था कि अभी भर्ती नहीं आएगी, और ये शायद लास्ट वीडियो मैंने कल या परसों में डाला था, उसमें मैंने आपको बताई इन सारी बातें। तो लेकिन अब ये है कि ये जो आपकी भर्ती है ये सत्य है कि आपकी भर्ती आनी है और भर्ती होनी भी है। इसमें रिक्त पद अच्छे खासे हैं, इसका अच्छा खासा अधियाचन आ चुका है, चाहे बीओ का हो, चाहे जीआईसी प्रवक्ता वाला हो, आर ओ ए आर ओ, जितनी भी ये परीक्षाएँ हैं सबका अधियाचन आ चुका है। और इसमें विज्ञापन जारी अभी नहीं हुआ है, लेकिन विज्ञापन भी जल्दी आएगा। अब यह है कि इसके लिए आप तैयारी अगर कर रहे हैं तो निश्चिंत रहें, ऑप्टिमिस्टिक रहें। 2023 वाला जो वर्ष होगा उसमें आपको ये जितनी भी परीक्षाएं हैं ये सारी की सारी देखने को मिलेंगी। एलटी वाला मैंने आपको बोला कि इसमें आरक्षित तिथि में ही होगा, इसमें हो सकता है कि आपकी शुरुआती चार या पाँच महीने परीक्षा हो जाए इसकी, लेकिन हाँ यह है कि पूर्व निर्धारित मुझे लगता नहीं कि इसकी तिथि होगी उस कैलेंडर में जनवरी में जो आने वाला है, तो उसके लिए आप बहुत ज़्यादा परेशान मत होइए। अगर आप एलिजिबल हैं एलटी के लिए और आप अगर देख रहे हैं परीक्षा देने के लिए, अगर उसमें तिथि नहीं रहती है तो बहुत ज़्यादा परेशान आप लोग मत होइए, परीक्षा होगी और निश्चित तौर पे होगी। और अब बात कर लेना दिसंबर माह में किसका किसका विज्ञापन आने वाला है। ये जितनी भी भर्ती हैं ये आप लोग देख रहे होंगे पिछले छः महीने से, लगभग जून जुलाई के बाद से ये सारी भर्तियों के विज्ञापन लगभग आ रहे हैं, जो कोचिंग संस्थान है उनके द्वारा काफ़ी मतलब प्रचारित भी किया जा रहा है। लेकिन अभी मैं आपको बता, अभी भी कुछ लोग बोल रहे हैं आने वाली है, लेकिन अभी दिसंबर माह ख़त्म होने वाला है। आज सत्रह दिसंबर हो गई है और लगभग तेरह चौदह दिन रह गए। मैंने कुछ दिन पहले GIC और एलटी और प्रवक्ता का वीडियो बनाया था, कल मैंने आर ओ ए आर ओ के लिए बताया था और बीओ के लिए भी मैं आज बता देता हूँ कि जितनी भी ये भर्तियाँ हैं दिसंबर में कोई भी विज्ञापन अभी नहीं आएगा आपका, और चाहे जितनी भर्तियाँ हैं दिसंबर माह में अब आयोग के द्वारा कोई भी विज्ञापन जारी नहीं किया जाएगा। ये मैं अभी आपको बता दे रहा हूँ, इसके लिए आप परेशान मत होइए। लेकिन आएंगे, सारे विज्ञापन आएंगे। हाँ, ये है कि जनवरी माह में यानी कि अगले महीने ये जितने विज्ञापन हैं सब आगे पीछे ही आएंगे। और आगे पीछे का मतलब ये है कि आपकी तैयारी जो आप कर रहे हैं ख़राब बिल्कुल भी नहीं होगी। पूरे आप मनोयोग से पूरा तैयारी आप करिए। और क्योंकि जब ये परीक्षाओं का कैलेंडर आएगा, विज्ञापन तो आ ही जाएगा, कैलेंडर जो आयोग की परीक्षाएं होंगी दो दो तीन तीन महीने में ये परीक्षाएं हो जाएंगी, तो आपको संभलने का वक्त बहुत कम मिलेगा। 2023 वर्ष आपके लिए बहुत अच्छा ही होगा अगर आप तैयारी कर रहे हैं, सीरियस हैं नौकरी को लेकर, तो जितनी भी ये परीक्षाएं हैं ये सब आपको मौका 2023 में सभी परीक्षाओं को देने का मिलेगा। और इसमें कई परीक्षाएं ऐसी हैं जो एक एक सिंगल स्टेज की परीक्षाएं होंगी और या डबल स्टेज की हैं। हालांकि इसमें सब डबल स्टेज वाली ही हैं, चाहे प्रवक्ता हो, चाहे आर ओ ए आर ओ हो, चाहे बी ओ हो, इसमें इंटरव्यू किसी में भी नहीं है, लेकिन ये प्री मेंस ज़रूर है सब में। तो आप तैयारी अपना करते रहिए, क्योंकि तैयारी का समय अभी आपको मिला है। उसकी जब परीक्षाएं होंगी तो सारी परीक्षाएं लगभग आप देना चाहेंगे, और अगर अगर आप एलिजिबल हैं तो नौकरी सबको चाहिए है, तो आप करते रहिए। और लेकिन हाँ, दिसंबर में भी कोई विज्ञापन आएगा नहीं, तो आप उसके लिए भी आप निश्चिंत रहिए, बहुत निराश मत होइए कि हर रोज़ आप सोचेंगे आप विज्ञापन आए, विज्ञापन से कुछ नहीं होना है। लेकिन जब भी कैलेंडर आएगा ये सारी परीक्षाओं की तिथि उसमें होगी। तो और बस इसी तरह है। बस मुझे लगा आपको बता दूं कि ये सब परीक्षाओं को लेकर काफ़ी दिनों से चल रहा था, विज्ञापन आना है, कब आएगा कब नहीं आएगा। तो बस यही एक जानकारी थी। आप लोग इसी तरह जुड़े रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। और सब्सक्राइब अगर नहीं किया है, अगर आपको लगता है कुछ काम की जानकारी आपको मिल रही है तो आप लोग सब्सक्राइब भी कर लीजिए। और करंट अफेयर्स का वीडियो भी आप लोग देखिए। अगर मुझे लगेगा आपको फ़ायदा हो रहा है तो मैं फिर उसको कंटिन्यू करूँगा, वरना फिर मुझे लगेगा कि शायद आपको फ़ायदा नहीं हो रहा है। बहुत बहुत धन्यवाद।